अब शान्ति आप सबको स्वागत है आपके यूट्यूब चानल सीधसूल्द टूतलाइज विदिन में और आज हम चर्चा कर रहे हैं परमात्मा पिता के 11 में के इश्रे बरतान में जाहते हैं कि हम हलके हो जाए और हम केर फ्री हो जाए और हम हर निर्ने ठीक तरीके से ले प चुकि और हम उस समय ठीक से क्लियरली कोई निर्ने ले नहीं सकते हमारे निर्नों में या तो फिर गंभीरता बहुत जादा होगी सीरसने बहुत जादा होगी या तो फिर हमारे उत्तेजना बहुत जादा होगी हाबड़त बहुत जादा होगी और उस कारण से हम गलत निर् सदा विजवी बनने का सहज साधन है एक बल एक भरोसा कि मुझे परमात्मा के बल से करना है मुझे अपना बाव बल नहीं दिखाना है पोस्ट पुजिशन का बल नहीं दिखाना है मुझे परमात्मा के गुनों का शक्तियों का बल यूज़ करना है और मुझे उस कारे में नि तुम इस कारी को सफने कर पाओ तुम जीवन में भी आगे बढ़ने पाओ गए तो इक बल हो परमात्म के बल और एक बहुच्छ मन परोसा अपना बहुता है निस्चे बनाता है सदाओ कि परमात्मा मुझे बोल रहे हैं मुझे जो गुर्ण और शक्तियां इस्तमाल करने के लिए बोल रहे हैं इसके की आरे को सफ़ल करूं वह उस पर में को प्रवच नहीं हो तो एम ठाल पूछेंगे दो दो लोग तीन लोग और उससे हम कंफ्यूस होंगे और निर्ने लेना गाडनेंस की आगू अब ब्रमकमारी इस में हर दिन पढ़ते हैं सीखते हैं अगर आपको रचुके हैं 7-10 का तो आपको पता ही है प्रमत्र कहते हैं निश्चे सदा निश्चिंत बनाता है और जिसकी स्थिती निश्चिंत है वे हर कारे में सफल होता है क्योंकि निश्चिंत रहने से बुद्धी जज्ज्मेंट यथात करती है एकिन उसमें अगर हमारा मिश्रन आ जाता है मैपन आ जाता है मेरा आइडिया मुझे पहले मेरे को पहले होना चीए मेरे को पहले पता चलना चीए मेरे को आगे बढ़ना है तो परमात्व कहते हैं फिर हम उस पे हर किसी को दुख देते हुए हर किसी को तंग करते हैं हम आगे बढ़ते हैं फिर वही लोग हमें रोकना शुरू कर देते हैं प्रणा केते हैं तो यधार्त निर्ने का अधार है निश्चे बुद्धी निश्चिंत सोचने की भी आवशकता नहीं क्योंकि फॉलो फादर करना है तो असोचता बन जाना है जब हमारे अंदर बहुत कनफिजन होता है अभीमान होता है अहंकार होता है गिरना नफरत होती है यह हमें किसी से इर्शा होती है और हम उस कारे को आगे करना चाते हैं और हमारे ही साथ में जो लोग हैं उनसे कर हमें इर्षाय और हम ही टीम में हैं और हम आगे को कारे को पूरा करने कोशिश करते हैं तो फिर हम एक बल एक भौरोसा नहीं हुआ उसमें हमें चिंता होती कि यह मेर से अगे ना बढ़ जाए इसको लोग ज्यादा महत ना दें तो यहाँ पर फिर पिर कारे में की रुर्ट करते हैं genius अधार है निश्च्चिन्थ सोचने की भी आव में टेशन करना है अपने अंदर करके राज्य क्द्हान करके अपने अंदर की म Dubdhi को मैल को निकालना है ताकि उससे हम अपने मन बुद्धी को clean कर पाएं, clear कर पाएं और उससे हम निर्णे ले पाएं फिर पाप्राणतर कहते हैं क्योंकि follow father करना है कदम पर कदम रखना है पर मातमा पिता कि पहले बच्चे ब्रह्मा को follow करना वहारा है तो पावारे बच्चे बिर्यज अपर निर्खके बढ़ाएं बढ़ा है कैसे चीज तक जो इश्वरे विश्वविद्याले आगे बढ़ता जाये कुछ तो गुढ़ ओंगे कुछ तो शक्ति आओंगे उनको हमें इस्तमाल करना है सिर्फ श्रीमत के कदम पर कदम रखते चलो तो विज़ई रत्म बन जाएंगे परमात्मा का इश्वरिय विश्वविद्याले है यह हमारा किसी परसन का नहीं है कोई परसन इसको नहीं चला रहा है ना दीदिया चला रही ना दादिया चला रही है वो परमात्मा के दिये हुए गुण और शक्तिय और ग्यान को इस्तमाल करके चलानी तब यह सपल हो रहा है हमें क्या करना है हमें सेम चीज़ को फॉलो करना है अगर उस चीज़ के अगेंस जाएंगे तो हम खुदी गिरेंगे अपना ही सर्वनाश करेंगे और सत्य नाश हो जाएगा सत्य का नाश हो जाएगा तो परमात्मा सत्य परमात्मा की कदम पर कदम लगा करके चले हम जितना हो सके और हम सपलता पाके ही रहेंगे यह परमात्मा की प्रोमिस है प्रोवाइडेड कंडिशन अपलाए कि हम उनकी बातों को फॉलू कर रहे हैं आज के ये श्रीवर्दान इसे के साथ ओम शान्ती